सभी भाइयों को मेरी राम राम। साथियों आपसे चार महत्वपूर्ण विषयों पर बात करने के लिए वीडियो संदेश तैयार किया है। पिछले कई साल से हम लोग संपर्क में हैं। अब ये भूमि अधिग्रहण का जो टीडीएस रिफंड था, इसमें तकरीबन दो सौ ढाई सौ परिवार से मुलाकात हुई। बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा सहयोग मिला और हम लोगों ने मिल के जो है वो जो टीडीएस हमारा दस परसेंट कटा था वो हम लोगों ने वापस करा। एक विषय है हमारा इनकम टैक्स से संबंधित, दूसरा विषय हमारा है जो हमारे क्षेत्र में जो खत्ता पे जो कुछ कार्रवाई चल रही है उसके विषय में, तीसरा विषय है हमारे क्षेत्र में जो पानी जल भराव की बहुत ही भयंकर स्थिति हो गई है, बहुत ही दिक्कत में हम लोग पड़ रहे हैं, और चौथा विषय है हमारे यहाँ पर जो अस्पताल की कमी है उसके बारे में। तो सबसे पहले मैं जो शुरू कर रहा हूँ वो मैं कर रहा हूँ जो हमारा इनकम टैक्स टीडीएस रिफंड जो है और जो भूमि अधिग्रहण हमारा जो मुआवजा मिला है उसके बारे में। वीडियो थोड़ा लंबा है, अगर आप अंत तक देखते हैं तो ये विषय जो है आपको चारों अच्छी तरह समझ में आ जाएंगे। क्या हो रहा है, ये देखने में आ रहा है कि बहुत सारे लोग जो जिनको मुआवजा मिला है, जिनकी अधिक भूमि हुई है, वो कैश निकलवा कर प्लॉट इत्यादि ले रहे हैं या उस कैश को कहीं अपने और चीज़ों में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उनको मैं बताना चाहता हूँ, ये एक लीगल मनी आप लोगों को भारत सरकार से मिली है अपना, जिस पे कोई इनकम टैक्स भी नहीं है, और जो हमारे खातों में जो पैसा पड़ा है, अगर वो पैसे कैश में हम लोग ज़्यादा निकलवा कर और उससे सामान ले रहे हैं या उसको खर्च कर रहे हैं, तो इनकम टैक्स विभाग आपको नोटिस भेज सकता है कि ये कैश आपने कहाँ दिया, किस लिए दिया, और अगर किसी तरह का भी ज़रूरत से ज़्यादा कैश ट्रांजैक्शन होता है तो उस नोटिस का फिर आपको जवाब देना पड़ेगा, जो एक दिक्कत का सबब बन सकती है। सभी लोगों के लिए आधार और पैन कार्ड को जोड़ना कंपलसरी कर दिया गया है। इकतीस मार्च से पहले अगर आप अपने आधार और पैन को नहीं जोड़ते तो आपके बैंक खाते को भी बंद किया जा सकता है या फिर आपके और सारी कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। तो पहली बात, अपने सभी जो भी बैंक अकाउंट हैं उनमें पैन नंबर और आधार नंबर को अपडेट कर दें। और मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जो आपका अमाउंट है, इस अमाउंट को अपना कैश में कम से कम इस्तेमाल करें, चेक से पेमेंट करें। और चेक से पेमेंट करने में कोई दिक्कत नहीं है किसी तरह की, लेकिन कैश ट्रांजैक्शन ज़्यादा होंगे तो ये दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप इस बात का विशेष ध्यान रखें।
दूसरी बात दूसरी बात हमारे यहाँ पर जो पीछे एक खत्ते की तलवार लटक रही है और समय समय पर जो है उत्तरी निगम निगम के कहीं अधिकारी कहीं कुछ स्टेटमेंट दे रहे हैं। हमारे मास्टर प्लान में भी जो है इसका ज़िक्र किया गया है कि यहाँ पर बनाया जाए। तो उस संबंध में जो है हमने एक ऑब्जेक्शंस फ़ाइल किए थे और 21 आर डब्ल्यू ए जो हमारी कॉलोनीज़ की हैं, उनसे लेटर हेड लेकर और सबमिट कर दिया था डीडीए में। डीडीए ने हमें बुलाया था ऑनलाइन हमारी कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें वो ऑब्जेक्शंस हम लोगों ने डीडीए के सामने रख दिए थे कि मास्टर प्लान के तहत यहाँ किसी तरह का कोई खत्ता ना बनाया जाए। तीसरा जो विषय है, तीसरा विषय आप सब अपने चारों तरफ़ देख रहे होंगे कि पानी से हमारा क्षेत्र, खास तौर पर हमारे ये चार गाँव पाँचों गाँव और ये जो हमारी जो कॉलोनीज़ हैं, उनमें बुरी तरह पानी भरा पड़ा है और नमी जो है वो ज़मीन से और दीवारों में साफ़ नज़र आ रही है। कोई भी भविष्य में दुर्घटना हो सकती है, कहीं भी ज़मीन बैठ सकती है और जिससे बहुत बड़ा हादसा हो सकता है। तो जल निकासी हमारे यहाँ बहुत ही भयंकर सिचुएशन बन गई है और जल निकासी हमारे यहाँ हो नहीं रही है। सभी राजनीतिक दलों के नेताओं को इस समस्या का बहुत अच्छी तरह पता है, लेकिन इच्छा शक्ति नहीं है या क्या प्लानिंग चल रही है, लेकिन वर्तमान में ये हालात है कि घर खराब हो रहे हैं, बीमारियाँ फैल रही हैं, मच्छर हो रहे हैं और हमारे क्षेत्र के लोगों का बुरा हाल है। चौथा जो विषय हमारा है वो है कि हमारे क्षेत्र में कोई भी एक बड़ा अस्पताल नहीं है। आप जानते हैं महामारी का दौर चल रहा है, हमें एडमिट होना है, हमें कोई भी एक स्वास्थ्य सुविधा चाहिए जिसके लिए हम छोटी मोटी डिस्पेंसरी पे हैं। अगर एडमिशन की नौबत आए तो हमें बड़े अस्पतालों में जाना पड़ता है, जहाँ पर सरकारी अस्पताल तो बहुत दूर की बात, प्राइवेट हॉस्पिटल्स में मन मर्जी का हमारा जो है उससे हमारे ऊपर से पैसा लिया जाता है और हमारी जो है ट्रीट का ट्रीटमेंट में भी कोई गारंटी नहीं रहती। तो आप लोगों से मेरा ये पुनः एक निवेदन है कि जो भी हमारे क्षेत्र के प्रतिनिधि हैं, भाई उनके हाथ में पोजीशन है, उनके पास कलम है, एक एक मान सम्मान उनका है, सरकारी तंत्र का वो लोग हिस्सा हैं, तो आप अपने क्षेत्रवासियों से बात करें और सब लोग मिल के जो है इकट्ठा रहें इस विषय पर। मैं पिछले दो तीन साल से लगभग हज़ारों लोगों से संपर्क में आया हूँ, चाहे ये टीडीएस रिफंड का विषय है या फिर अपने खत्ते संबंधित विषय है, तो बहुत लोगों के संपर्क में मेरा मोबाइल नंबर भी है। किसी तरह का कोई भी कम्युनिकेशन हो, कोई भी डाक हो, कोई चिट्ठी लिखनी हो, कुछ भी हो, तो हम लोग मिल के एक प्रयास कर सकते हैं और जो हमारे क्षेत्र को सुंदर बनाने का और अच्छा करने का जो प्रयास है वो हम लोग मिल के कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद। नमस्कार।